नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के क्लास में। दोस्तों आज के क्लास में हम लोग देखने वाले हैं sandspits and टोम्बोलोज के बारे में। ये किस टाइप के डिपोजिशनल फीचर्स हैं, तो चलिए उसी के बारे में आज शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले दोस्तों let me remind you that geography optionals के Smart_Classes हम लोगों ने लॉन्च किए हैं ऑलरेडी, हिंदी में और English में, दोनों लैंग्वेजेस में यहाँ पर चल रहा है। आपको अगर इसको एक्सेस करना है तो दोस्तों आप smart rankers education app download कर सकते हो और यहाँ पर आपको दोनों कवरेज दोस्तों बेसिक्स के साथ साथ एडवांस्ड पोर्शन जो कि आपको geography optionals में बहुत ज्यादा मदद करने वाला है, राइट, उस दोनों को प्रॉपर तरीके से कवर किया हुआ है, right. So go to Google Play Store and download Smart Rankers Education app to access these all courses. चलिए शुरुआत करते हैं। अब sandspits टोम्बोलोज दोनों के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, बट डिस्कस करने से पहले let me make you visualize the things, right. कोई भी आइलैंड का कोई भी एक पार्ट ले लो, राइट, कोई भी एक पार्ट है ना, कहीं से भी उठा के ले लो, तो हमें यूजुअली इस टाइप का कुछ लैंड हमें देखने को मिलता है ना, है ना। लैंडवर्ड्स का जो हेड हेडवर्ड साइड जो निकला हुआ रहता है उसको हेडलैंड कहते हैं, ये तो आपको पता है। ये वाला हुआ लैंड वाला साइड, ये वाला हुआ ओशन वाला side. Is it clear, right? अभी आपने पढ़ा है that long shore drift किसको कहते हैं, राइट। अब ये वैसे वेव्स हैं जो क्या क्रिएट होते हैं due to the subjection of wind speed, right. तो वो उसको मतलब वो जब क्रिएट होता है ना, से फॉर एग्जांपल ये ओशन है, राइट, और ये जो ड्रिफ्ट है ये इस साइड में है कहीं ना कहीं, राइट, इस साइड में देख रहे हो, एरो का साइज साइड देखो, मैं मैं दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, राइट। अब इस साइड में अगर सोचो विंड बह रही है तो यहाँ से जो डिपोजिशन जो ये शोर में डिपॉजिट करेगी ना, ये कुछ इस टाइप से डिपॉजिट करेगी, मानते हो, है ना, इस टाइप से कुछ डिपोजिशन होगा। अब देखो हमें यह पता है that fore wash और बैक वॉश दो होता है, मतलब सोचो कि विंड के डायरेक्शन में आगे में वेव आएगा, है ना, लैंड से टकराएगा, बट वापस जब इधर से मतलब आ, क्या बोलते हैं टकरा कर जो वेव वापस जो आएगा ना, सेडिमेंट जो आपका जाके सागर की तरफ फेंकेगा, वो कुछ इस 90 डिग्री एंगल में फेंकेगा, ठीक है, समझ रहे हो, ये बैकवॉश है, ओके। अब देखो ध्यान से देखना, यहां से सेडिमेंट्स गया ऊपर, फिर से सेडिमेंट्स नीचे आ गया, राइट। फिर से ये सेडिमेंट्स जो है ना, इस सेडिमेंट्स को इस ड्रिफ्ट के कारण ये इस डायरेक्शन में फिर से ढकेलेगा, समझ रहे हो बात। मतलब ये सेडिमेंट शायद यहाँ पर बहुत सारे सेडिमेंट्स डिपोजिशन हो जाएंगे, जिसमें कुछ कुछ सेडिमेंट्स फिर से नीचे आ जाएंगे, ऑलराइट, बैकवॉश के कारण। फिर से इस विंड के सब्जेक्शन के डायरेक्शन के कारण फिर यहाँ से बहुत सारे सेडिमेंट्स जो है ये इधर चले जाएंगे, बट बैकवॉश होने के कारण ये फिर से 90 डिग्री एंगल में फिर से नीचे आएंगे। मतलब ध्यान से देख रहे हो, यहाँ से जितने सारे सेडिमेंट्स है उसका धीरे धीरे इस साइड शिफ्ट होता रह रहा है, इस साइड, समझ रहे हो। देखो शोर के अलोंग तो डिपोजिशनल फीचर्स क्रिएट हो ही रहा है, बट साथ ही साथ क्योंकि विंड का डायरेक्शन इस डायरेक्शन में है ना, इसीलिए ये जो आ, मतलब फोर वॉश और बैक वॉश के कारण जो आ, ये सेडिमेंट जो नीचे आ रहा है ना, वो फिर से इधर ढकेले जा रहा है, बट वो थोड़ा इस डायरेक्शन में धीरे धीरे शिफ्ट कर रहा है। ये आपको विजुअलाइजेशन हो रहा है, ठीक है।
अब देखो ध्यान से, यही जो डायरेक्शन में शिफ्ट होते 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 क्या होगा ना, एक ऐसा सिचुएशन आएगा जब ये लास्ट में हेडलैंड के लास्ट वाले एरिया में ये पहुंच जाएगा। नाउ नाउ देखो यहां पर तो डिपोजिशन ही होगा, बट ये जो डायरेक्शन का इंपैक्ट जो है ना इस रीजन में नहीं होगा ज्यादा, वो हमें क्लियरली दिख भी रहा है क्यों नहीं होगा डायरेक्शन, ठीक है। अब इस रीजन में अगर नहीं होगा तो आपका जाके लॉन्ग शोर ड्रिफ्ट के कारण जितने भी एक्शंस हो रही है वो इस कोस्ट के अलोंग हो रही है, इज इट क्लियर? और जितना भी डिपोजिशन है वो हम देख भी रहे हैं दैट धीरे धीरे इधर शिफ्ट कर रहा है, मतलब पहले शायद यहां तक वो डिपोजिशन था, अब थोड़ा आगे बढ़ गया, और भी आगे में थोड़ा और भी आगे जगह बढ़ जाएगा, और भी आगे थोड़ा बढ़ जाएगा, और भी आगे थोड़ा बढ़ जाएगा, ऐसे ऐसे करके थोड़ा आगे यह बढ़ जाता है। समझ रहे हो बात? अब देखो ये जो डिपोजिशनल फीचर फॉर्म होती है ना, इसको मैं थोड़ा डार्क कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये जो डिपोजिशनल फीचर्स फाइनली फॉर्म हो रही है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, tombolo, ठीक है, सॉरी sandspit, माफ कीजिएगा, sandspits, ठीक है। टोम्बोलोज अलग होते हैं, है ना, मैं बता रहा हूं sandspits क्या होता है। अच्छा ये तो देखो फीचर तो ऐसा बन गया। अब इस फीचर में भी आपका जाके कभी कभी क्या होता है ना दैट अभी तो विंड डायरेक्शन इधर है, बट अचानक से सोचो विंड का डायरेक्शन इधर चेंज हो गया, होता ही है यार विंड का डायरेक्शन चेंज क्यों नहीं होगा, है ना। अब विंड का जब डायरेक्शन चेंज होगा ना तो देखो यहां से तो सेडिमेंट्स आ रहा है ना, वो सेडिमेंट्स का डायरेक्शन थोड़ा चेंज हो जाएगा, सेडिमेंट्स का डिपोजिशन थोड़ा इस डायरेक्शन में होना स्टार्ट हो जाएगा, समझ रहे हो बात, है ना। देखो सिमिलर वही चीज हो रहा है लेकिन बट सेडिमेंट्स का डायरेक्शन थोड़ा बेंड हो गया। तो ये जो ओवरऑल जो फाइनल फीचर्स मिलता है ना, इसको थोड़ा हुक कहते हैं, ये वाला पार्ट को जो बेंड हो गया ना उसको कहते हैं हुक, या फिर कर्व्ड एंड भी आप बोल सकते हैं एनीवेज। बट ध्यान दीजिएगा ये इरोजनल फीचर नहीं है बिल्कुल, ये क्या है, डिपोजिशनल फीचर है। ऑलराइट, क्लियर है? चलो तो ये अपने हो गया। तो ये ओवरऑल जो पूरा स्ट्रक्चर जो बना ड्यू टू डिपोजिशनल फीचर्स, इसको हम कहते हैं sandspits. कोई शक यहां पर? अब जो tombolo होता है ना वो छोटा सा एक डिफरेंट चीज होता है, उसमें क्या होता है दैट ये sandspit तो पहले बना ही है ना, यहां पर बना ना, और ये जब कनेक्ट कर देता है ना कोई आइलैंड से, मतलब इस मेन लैंड को आइलैंड से कनेक्ट कर देता है, तब हम उसको कहते हैं tombolo. राम सेतु जो है ना, that is a good example of tombolo. Is it clear? जो क्या इंडिया के श्री-, को श्रीलंका के साथ ऐड करता है। Is it clear? मतलब समझ गए sandspit क्या होता है, tombolo क्या होता है, इससे अच्छा शायद ही आपको कोई मतलब प्रॉपर तरीके से समझा पाए, ठीक है। So this was all about the discussion for today's class. मिलता है नेक्स्ट क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। Till then bye bye, take care and thank you for listening to the whole video. Thank you very much.